आईपीएल का ये सीज़न काफ़ी अच्छा रहा। सभी खिलाड़ियों ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन भी किया और वहीं कुछ खिलाड़ी चोटिल भी हुए। आईपीएल ख़त्म होते ही टीम इंडिया को ऑस्ट्रेलिया टूर पर जाना है, लेकिन ऐसे में रोहित शर्मा, जो आईपीएल में मुंबई इंडियंस के कप्तान हैं, उन्हें kingsxipunjab के खिलाफ खेले गए डबल सुपर ओवर वाले मैच के बाद से ही रोहित ने कोई भी मुकाबला नहीं खेला है। मुंबई इंडियंस की कप्तानी भी किरोन पोलार्ड कर रहे हैं। ऐसे में रोहित शर्मा को ऑस्ट्रेलिया टूर से भी बाहर जाना पड़ा। रोहित की फिटनेस को लेकर काफ़ी बातें की जा चुकी हैं। BCCI के अध्यक्ष सौरव गांगुली ने इस बारे में कहा कि रोहित ऑस्ट्रेलिया दौरे पर जा सकते हैं अगर वो फिटनेस हासिल कर लें। सौरव गांगुली ने यह भी कहा कि अगर रोहित की बात करें तो हम सभी चाहते हैं कि ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए वे फिट हो जाएं। अगर वो फिट हो जाएं तो चयनकर्ता भी उनकी जगह को लेकर दोबारा विचार करेंगे। आईपीएल में मुंबई इंडियंस प्लेऑफ में जगह बनाने वाली पहली टीम बनी। पहले क्वालीफायर में जब टीम दिल्ली के खिलाफ खेलने उतरेगी तो उनको रोहित से फिट होने की उम्मीद रहेगी। रोहित के अलावा तेज गेंदबाज ishant sharma भी चोटिल हैं, लेकिन ईशांत अभी पूरी तरह से बाहर नहीं हुए हैं। वह ऑस्ट्रेलिया टूर पर टेस्ट टीम का हिस्सा रहेंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।